Hello everyone, easy physics by N K channel पर आप सबका एक बार फिर स्वागत है। अपना चैप्टर नंबर चार चल रहा था जो कि विद्युत धारिता, जिसमें अपन ने capacitor के बारे में पढ़ा है और इसके थ्योरेटिकल जितने भी टॉपिक हैं उन सबको अपन क्लियर कर चुके हैं। तो आज अपन इनके ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे। ये आरबीएससी की बुक के प्रश्न हैं जो कि बोर्ड एग्जाम के अंदर और कॉम्पिटिशन एग्जाम के अंदर सामान्यतः पूछे जाते हैं। तो पहला प्रश्न आपसे कह रहा है कि किसी गोलीय चालक की धारिता का मान जो होता है वो किसके समानुपाती होता है। तो गोलीय चालक की धारिता का फॉर्मूला आप लोगों को याद होगा, बताइए उस फॉर्मूले को ध्यान में रख करके आप प्लीज़ इस क्वेश्चन का आंसर बताएं। देखें तो फॉर्मूला क्या पढ़ा था आपने, C is equals to four pi epsilon naught into R पढ़ा था। तो ये फोर पाई एप्सिलॉन नॉट है, इसको अपन क्या लिख सकते हैं, वन बाई के भी तो लिख सकते हैं। तो C is equals to आपके पास आर अपॉन के भी लिख सकते हैं और ये जो वन अपॉन के है वो आपका प्रोपोर्शनलिटी साइन के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। तो आपका इस प्रश्न का जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, C is proportional to R, A option आपका इस प्रश्न का हो जाएगा। क्लियर है भैया? चलिए अगले प्रश्न के ऊपर चलते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि नीचे दिए गए चित्र में ए और बी के मध्य की तुल्य धारिता निकालिए। तो सिंपल आपको एक सर्किट यहाँ पे दिख रहा है, इस सर्किट को देख करके आपको बताना है कि पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच की टोटल तुल्य धारिता चाहिए। तो यहाँ से आप देख रहे हैं कि ये जो आपके दोनों capacitor हैं वो श्रेणी क्रम में हैं, ये दोनों capacitor हैं वो श्रेणी क्रम में हैं। तो पहले इनको श्रेणी क्रम में सॉल्व कर लेते हैं। तो श्रेणी क्रम का फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा है क्या, कि C is equals to, sir पहले तो दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए और दोनों को नीचे C one plus C two कर दीजिए। तो यहाँ पे मेरे पास क्या हो जाएगा ऊपर वाले केस के लिए, तो इसमें मैं कुछ इस तरीके से कर पाऊंगा कि मेरे पास एक ऊपर capacitor लगा दूंगा और एक नीचे capacitor लगा दूंगा, ठीक है। तो ऊपर वाले capacitor की वैल्यू कितनी हो जाएगी, छः को तीन से मल्टीप्लाई किया अट्ठारह और बटा में छः प्लस तीन नौ, अट्ठारह में नौ का भाग दिया तो आपके पास कितना हो जाएगा, दो वैल्यू आ जाएगी ऊपर वाले की, और नीचे वाले की कितनी हो जाएगी, ये तो दोनों समान धारिता की capacitor हैं, तो समान धारिता में तो तुल्य धारिता निकालने के लिए श्रेणी क्रम में डायरेक्ट सी अपॉन एन करते हैं, क्लियर है ना, सी अपॉन एन करते हैं। तो चार बटे दो करेंगे तो आपके पास दो वैल्यू आ जाएगी, तो दो माइक्रोफैराड की वैल्यू आ जाएगी। और अब ये दोनों किस क्रम के अंदर हैं, अब आप यहाँ पे देखेंगे तो ये जो दोनों capacitor हैं वो आपको समांतर क्रम में नजर आ रहे हैं। तो समांतर क्रम में सॉल्व करने के लिए जी simple formula C one plus C two होता है, तो दोनों को जब आप प्लस करेंगे तो आपके पास तुल्य धारिता है वो चार माइक्रोफैराड हो जाएगी। तो इस क्वेश्चन का आंसर है वो आपका बी ऑप्शन हो जाएगा, चार माइक्रोफैराड। ठीक है भैया, सिंपल है।
चलिए अब अगले प्रश्न पे चलते हैं। ये प्रश्न है वो आपके बोर्ड एग्जाम के अंदर तो इम्पोर्टेंट है ही सही, प्लस कंपटीशन एग्जाम के अंदर भी ज़्यादातर पूछे जाते हैं। क्या कह रहा है कि एक आवेशित संधारित्र की दोनों प्लेटों को एक तार से जोड़ दिया जाए। ये आपके पास एक capacitor है, वो चार्ज है, और इनकी दोनों प्लेटों को इस तरीके से एक तार से जोड़ दिया जाए तो क्या होगा? विभव अनंत हो जाएगा, आवेश अनंत हो जाएगा, आवेश पूर्व मान का दुगुना हो जाएगा, या संधारित्र निरावेशित हो जाएगा। बताइए क्या होगा। ये जो प्लेट है इसके ऊपर आपके पास पॉजिटिव चार्ज ले रखा है और इसके अंदर आपने नेगेटिव चार्ज कर रखा है। सवाल ये कह रहा है कि capacitor आपके पास आवेशित है पहले से, तो आपने जब डायरेक्टली इसको यहाँ पे कनेक्ट किया तो ये capacitor क्या हो जाएगा। इसके बारे में डियर स्टूडेंट्स आप लोगों ने एक प्रैक्टिकल किया होगा। कई बार अपना जो फ़ैन होता है उसके ऊपर जो कंडेंसर लगा होता है that is also a capacitor. तो जब फ़ैन बहुत धीरे चलने लग जाता है तो अपन देखते हैं कि वो capacitor है वो ख़राब हो गया या सही है, तो उसको अपन दोनों वायर्स को निकाल करके और आपका जो आ, सॉकेट होता है, जो प्लग होता है, उसमें जब अपन दोनों वायर को लगाएंगे तो वो स्पार्किंग के साथ में एक बार चार्ज हो जाता है, और उसको बाहर निकाल करके जब आप उसके दोनों वायर को टच करेंगे तो उसमें स्पार्किंग दिखाई देता है। तो इसका एक प्रैक्टिकल वीडियो भी मैं आपको बना करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप देख पाते हैं कि capacitor है वो सही है या ख़राब हो चुका है। तो इस केस के अंदर यहाँ पे क्या होगा कि ये जो आपके पास दोनों प्लेटें हैं ये अगर चार्ज है और इसको अगर आप दोनों को टच करेंगे तो इसका जो पॉजिटिव चार्ज है वो नेगेटिव चार्ज की तरफ, या फिर कह दीजिए नेगेटिव चार्ज है वो पॉजिटिव चार्ज की तरफ ट्रांसफ़र हो जाएगा। दोनों पे आवेश की वैल्यू बराबर होने के कारण टोटल जो चार्ज होगा वो आपका जीरो हो जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर आपका हो जाएगा कि संधारित्र है वो उदासीन हो जाएगा, न्यूट्रल हो जाएगा। क्लियर है? ठीक है, अगले प्रश्न पे चलते हैं। देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि नीचे दिए गए चित्र में संयोजित संधारित्रों के लिए बिंदु ए व बी के मध्य तुल्य धारिता ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे आपके पास ए और बी के बीच में तुल्य धारिता निकालनी है। ये ये ए है, ये बी है। आप इसको देख करके बताएं कि इसमें टोटल कितने capacitor लगे हुए हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः capacitor यहाँ पे लगे हुए हैं। लेकिन सर मुझे इसमें समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सा capacitor है वो सीरीज़ में है, कौन सा capacitor है वो पैरेलल में है। तो इस तरीके की कहानी हमें समझ में नहीं आ रही है। तो इसके लिए भैया अपन क्या करते हैं, मैंने आपको इसका जो एक वीडियो बताया है जिसमें अपन न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करते हैं, वहाँ पे मैंने आप लोगों की एक बात बताई है कि ऐसी स्थिति में आप इसके जो दो पॉइंट हैं जिनके बीच में आपको तुल्य धारिता निकालनी है उसके दोनों तरफ आप बीच में बैटरी जोड़ दीजिए। तो जैसे ही आप बैटरी जोड़ेंगे तो इसका जो एक सिरा है वो पॉजिटिव ले लीजिए वी पर और दूसरा जीरो पे कह दीजिए माइनस को।
ये इसके सिरों के ऊपर विभव है जिससे विभवांतर इसका वी हो जाएगा। तो जैसे ये वी वाला पोर्शन जहाँ जुड़ेगा उसको ये कि ये यहाँ पे वैल्यू आ रही है और ये वैल्यू यहाँ पे दोनों पे इक्वल जा रही है, तो इस पे वैल्यू वी हो जाएगी और इसके ऊपर वी हो जाएगी। क्लियर है? अब आगे चलिए, ये जो नेगेटिव वाला पोर्शन है वो आपका यहाँ जाएगा, तो इसका ये जो टर्मिनल है, पहला टर्मिनल है, वो आपका जीरो पे हो जाएगा। अब अपन देखते हैं कि विभवांतर, तो जब इसके ऊपर जीरो है तो इसके ऊपर आप वी कह दीजिए, और ये जो वी की वैल्यू है वो अगर इस टर्मिनल के ऊपर वी है तो इन सब के ऊपर क्या होगी, समान होगी, तो ये वाला पोर्शन we पे हो जाएगा और ये वाला वी पोर्शन we पे हो जाएगा। अब आप इसके अगेन पोर्शन को इसको जीरो कह दीजिए और इसके अगेन पोर्शन को जीरो कह दीजिए। इसके बाद में ये वाला जो पोर्शन we पे है तो इसका जो दूसरा पार्ट है उसको जीरो कह देंगे और इसके दूसरे पार्ट को अपन जीरो कह देंगे। ऐसा क्यों कह रहे हैं आप मुझे एक बात बताइए कि ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि सभी capacitor हैं वो समान धारिता के हैं और अब चाहे ये श्रेणी क्रम में हैं या समांतर क्रम में हैं, सबके ऊपर जो विभव की वैल्यू है वो आपकी समान रहनी है। ठीक है, अगर सारे के सारे समांतर क्रम में हैं तो सेम है और अगर सारे के सारे श्रेणी क्रम में हैं तो सेम है। ठीक है, तो यहाँ पर ये जीरो वैल्यू हो जाएगी, तो ये वाली जो जीरो वैल्यू है वो आपकी यहाँ पे इसको जीरो कर देगी और ये जो जीरो वैल्यू है वो दोनों टर्मिनल यहाँ पे जाएंगे तो ये जीरो कर देंगे। तो फाइनली मैं ये कह सकता हूँ कि ये वाला जो capacitor है आपका वो वर्किंग में नहीं होगा। तो इसको आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, हटा सकते हैं इस लाइन को। ठीक है, तो इस लाइन को जब आप यहाँ से हटाएंगे तो आपके पास फाइनल रिजल्ट क्या आएगा कि आपके पास ये एक capacitor ऊपर पाँच का हो गया, ये नीचे पाँच का हो गया। इसके बाद में यह लाइन आगे चल रही है ना, ये ये आगे चल करके डायरेक्ट इस capacitor के साथ कनेक्ट हो जाएगी और ये वाला वायर है वो डायरेक्ट इसके साथ कनेक्ट हो जाएगा। तो इसको अपन यहाँ पे बीच में से क्या कर देंगे, रिमूव कर देंगे यहाँ से, इसको आप हटा दीजिए। तो आपके पास ये लाइन चलती आ रही है तो ये दो capacitor आपके पैरेलल में हो गए, ये लाइन यहाँ पे चलती हुई आ रही है तो ये दो capacitor आपके समांतर में हो गए आपस में। इसके बाद में इन दोनों को जोड़ करके और यहाँ पे एक capacitor और लगा हुआ है, तो पहले इन दोनों को सीरीज में सोल्व कर लें, इन दोनों को सीरीज में सोल्व कर लें। तो पाँच पाँच के दो सेम है तो ये आपके पास पाँच बट्टे दो हो गया और इन दोनों को जोड़ोगे तो ये भी आपके पास पाँच बट्टा दो हो जाएगा। दोनों को अगेन आप जब सम करोगे, क्योंकि दोनों समांतर में होगे ना, तो इसकी तुल्य धारिता है वो कितनी हो जाएगी, पाँच हो जाएगी, और इसकी तुल्य धारिता कितनी है, पाँच है। तो ये दोनों किस क्रम में है, श्रेणी क्रम में है। तो अगेन वापस आपके पास तुल्य धारिता है वो सी बाई एन के फॉर्मूले से, यानी पाँच बट्टे दो की वैल्यू आपके पास आ जाएगी और पाँच बट्टे दो की वैल्यू का मतलब इसका आंसर है वो आपका कितना हो जाएगा, दो पॉइंट पाँच माइक्रोफैराड इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान से आपको इसको पढ़ना चाहिए। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्या कह रहा है देखिए, दो गोलाकार चालकों की त्रिज्याओं का अनुपात, दो गोलीय चालक हैं आपके पास जिनकी त्रिज्याओं का अनुपात एक अनुपात दो है, तो इनकी धारिताओं का अनुपात क्या होगा। अभी आपने पढ़ा है कि C is proportional to R है, जब त्रिज्याओं का अनुपात एक अनुपात दो दे रखा है तो धारिताओं का अनुपात क्या होगा, जल्दी बताएं।
आंसर बताएं देखें, ए बी सी डी में से क्या आंसर होगा इसका। चलिए सॉल्व कर लेते हैं। तो अभी आपने बात करी कि ये जो धारिता है वो त्रिज्या के समानुपाती होती है, तो सिमिलरली यहाँ पर भी जो आपकी धारिता है वो त्रिज्या के समानुपाती, तो इसका जो अनुपात है वो सेम रह जाएगा, एक अनुपात दो रह जाएगा। तो आपका इसका आंसर है वो सी ऑप्शन हो जाएगा। क्या कह रहा है प्रश्न देखिए कि चित्र के अनुसार एक समांतर प्लेट संधारित्र आपको दे रखा है। ये चित्र के अनुसार समांतर प्लेट संधारित्र है, इसके आधे भाग में पराविद्युत पदार्थ जिसका पराविद्युतांक एप्सिलॉन आर है उसको सरकाया जाता है इस तरफ से, ठीक है। तो ये आपके पास पहले capacitor था, इसकी प्लेटों का एरिया ए है, इनके बीच की दूरी डी है, तो इसके लिए धारिता कितनी हो जाएगी sir, epsilon naught A upon D हो जाएगी, ठीक है भैया। अब यदि मान लीजिए ये पराविद्युत पदार्थ मैं ना भर के इस capacitor की प्लेटों को काट ही दूं, आधी अलग कर दूं, तो आधी अलग करने से एरिया कितना हो जाएगा सर, ए बाई टू हो जाएगा। यानी अब इसकी जो इतने से भाग की धारिता है पराविद्युत पदार्थ नहीं होने की स्थिति में वो कितनी हो जाएगी, पहले वाले पर धारिता का आधा हो जाएगा ना, तो इसको अपन सी बाई टू कह देते हैं। तो सी बाई टू इसकी धारिता होगी और सी बाई टू इसकी होगी, लेकिन साथ में इस वाले भाग में आप पराविद्युत पदार्थ भर रहे हो, तो पराविद्युत पदार्थ के भरने से क्या होगा, आप जानते हैं कि पराविद्युत पदार्थ भरने से उसकी धारिता है वो उसके जितना पराविद्युतांक है उसी अनुपात में बढ़ जाती है, ठीक है, उसी के गुणनफल के रूप में बढ़ जाती है। तो इतने की धारिता कितनी हो जाएगी, तो इसकी धारिता हो जाएगी sir epsilon naught A upon D, ये पूरी की धारिता थी, आधा इसका क्षेत्रफल हो गया तो बट्टा में टू हो गया, और एप्सिलॉन आर आपने परावैद्युतांक भर दिया। फिर इसकी धारिता कितनी है, epsilon naught A upon D two, area का आधा हो गया ना तो बाई टू लग जाएगा। और ये दोनों किस क्रम में जुड़े हुए हैं, देखिए इस तरीके से जुड़े हुए हैं, तो समांतर क्रम में, समांतर क्रम में क्या लगा देंगे, प्लस लगा देंगे। तो एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन ये जो डी है, epsilon naught A upon D है, ये तो क्या बन गई आपकी पहले की धारिता सी बन गई, ठीक है सर। बटा में दो कॉमन आ रहा है, ये भी आ गया, इसमें से क्या बच गया एप्सिलॉन आर, दूसरे से में क्या रह गया प्लस वन। तो इस क्वेश्चन के अंदर आपका ऑप्शन है वो ए हो जाएगा, सी बाई टू इसकी धारिता है, epsilon R plus one bracket में रह जाएगा, ठीक है। तो इसमें ए ऑप्शन आपका हो जाएगा। That is very important question, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। इस तरीके के प्रश्न हैं वो आपको आने चाहिए, और ये प्रश्न तभी आएंगे जब आप लोगों के फंडामेंटल्स क्लियर होंगे। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा देख रहे हैं, समान त्रिज्या तथा समान आवेश की पारे की आठ बूंदें परस्पर मिलकर के एक बड़ी बूंद बनाई जाती है। आठ बूंदें हैं जिनकी त्रिज्याएं समान हैं, आवेश सबके ऊपर समान है, इनको मिला करके एक बड़ी बूंद बनाई जाती है, ठीक है। बड़ी बूंद की धारिता प्रत्येक छोटी बूंद की धारिता की तुलना में कितनी हो जाएगी, बड़ी बूंद की धारिता कितनी हो जाएगी, चलिए बताइए। धारिता का फॉर्मूला क्या होता है, बूंद क्या है? एक चालक गोला, चालक गोले की धारिता का C equals to sir four pi epsilon naught R होता है। छोटी बूंद की धारिता कितनी है? C equals to four pi epsilon naught small R है, ठीक है। तो जब आप इसको बड़ी बूंद के फॉर्म में कन्वर्ट करोगे तो कितनी वैल्यू हो जाएगी इस आर को और इस आर के बीच में रिलेशन देख लो। तो इसकी त्रिज्या की, इसका आयतन कितना होगा? छोटे वाले गोले बूंद का आयतन कितना होगा सर? चार बटा तीन पाई स्मॉल आर क्यूब होगा। और कितनी है ये? आठ बूंदें हैं बराबर। ये सब मिलकर के क्या बनेगी? बड़ी बूंद का आयतन बनेगा। बड़ी बूंद का आयतन कितना होगा? चार बटा तीन पाई कैपिटल आर क्यूब। चार बटा तीन पाई से चार बटा तीन पाई कट जाएगा, तो ये आपके पास कैपिटल आर क्यूब है और आपके पास दूसरी तरफ रह रहा है कितना? आठ आर क्यूब. तो इसको आप इस तरीके से लिख सकते हैं, capital R cube is equals to eight R cube, और एट को आप आर क्यूब में लिखोगे तो ये टू, टू आर का क्यूब बन जाएगा, ठीक है। तो यानी अपन कैपिटल आर की जगह टू आर लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो जब अपन इसको टू आर लिखेंगे तो आपके पास वैल्यू क्या बन जाएगी, देखिए। तो सी इक्वल्स टू चल रहा था आपके पास four pi epsilon naught small R, और सी डैश बड़े गोले की त्रिज्या धारिता है वो आपकी हो जाएगी फोर पाई एप्सिलॉन not, और इसकी जगह कितना हो गया, कितना हो गया, टू आर हो गया। बात समझ में आ रही है? क्योंकि यहाँ पे कैपिटल आर ही तो लेना था, और कैपिटल आर है वो किसके बराबर हो गया, देखिए कैपिटल आर क्यूब है वो आपके पास आठ आर क्यूब था, क्यूब के फॉर्म में हटाओगे तो यहाँ पे दो लग जाएगा तो टू आर हो जाएगा। तो ये जो वैल्यू है वो पहले वाली धारिता की कितनी है? अरे पहले वाली धारिता four pi epsilon naught R है, इसमें केवल टू ही तो नया मल्टीप्लाई में जुड़ा है। तो अब जैसे ही यहाँ पे मल्टीप्लाई में टू आएगा तो इसकी धारिता है वो कितनी हो जाएगी, दो गुनी हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? तो ऐसे प्रश्नों के लिए मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताना चाहूँगा कि छोटी बूंदों को मिला करके बड़ी बूंद बनाई जाती है और बड़ी बूंद की धारिता कितनी आएगी। तो इसका जो आपका शॉर्ट ट्रिक है वो डायरेक्ट आप यूज़ कर सकते हैं। क्या यूज़ कर सकते हैं कि जितनी भी आपके पास बूंदों की संख्या दे दी जाए उसका वन बाई थ्री कर देना और मल्टीप्लाई में पहले वाले धारिता से गुणा कर देना। जितनी भी यहाँ पे बूंदों की संख्या है एन ले लीजिए, अगर मान लीजिए पच्चीस है या वन ट्वेंटी फाइव है या सिक्सटी फोर है, जो भी है उसका आप घनमूल करेंगे, वन बाई थ्री करेंगे, क्यूब रूट करेंगे और उसके बाद में पहले वाली धारिता से मल्टीप्लाई कर देंगे। सिंपल वेरी इजी मेथड है। तो इस तरीके के प्रश्न है वो कई बार कॉम्पिटिशन एग्जाम्स के अंदर पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न देखिए कि एक संधारित्र की धारिता सी है, बढ़िया, चलिए सी है, इसे वी विभवांतर तक आवेशित किया गया है, इसे चार्ज भी कर दिया, बढ़िया। यदि अब इसे प्रतिरोध से संबंधित कर दिया जाए, अब इसको एक रेजिस्टेंस से जोड़ दिया जाए, यह आपके पास एक capacitor है, इसको आपने कंप्लीट चार्ज कर दिया, धारिता सी है, विभवांतर वी है, और अब आप इसको एक रेजिस्टेंस के द्वारा जोड़ देते हैं, तब ऊर्जा क्षय की मात्रा कितनी होगी, इसकी एनर्जी में क्षति कितनी होगी। चलिए इसको सॉल्व करते हैं अपन।
तो होना क्या है इसमें, अभी आपने देखा है कि ये जो capacitor है, इस capacitor को आप एक रेजिस्टेंस से जोड़ रहे हैं, तो क्या होगा, capacitor के अंदर जितनी ऊर्जा है वही तो ऊर्जा इस रेजिस्टेंस से होकर के जाएगी, और ये capacitor क्या हो जाएगा। अभी आपने एक फॉर्मूला पढ़ा था, एक टॉपिक क्वेश्चन पढ़ा था आपने कि किसी आवेशित संधारित्र को जब किसी तार के द्वारा, प्रतिरोध के द्वारा जोड़ दिया जाएगा तो वो निरावेशित हो जाता है। तो निरावेशित होने का मतलब जितनी एनर्जी इसके अंदर स्टोर्ड थी वो अब विलुप्त हो जाती है। तो इसके अंदर कितनी ऊर्जा होती है, एक संधारित्र की प्लेटों के बीच में ऊर्जा कितनी होती है, सिंपल फॉर्मूला आप लोगों ने इसको डिराइव कर रखा है पहले का, एक बटा दो सी वी स्क्वायर। तो डायरेक्ट आप इस क्वेश्चन का आंसर लिख पाएंगे। ठीक है भैया, अगला प्रश्न देखिए, यदि एक संधारित्र के ऊपर आवेश है वो Q देने पर उसमें संग्रहित ऊर्जा Q है, तो उसको आवेश दुगना करने पर संग्रहित ऊर्जा कितनी हो जाएगी, बताइए। देखें, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है।
तो यहाँ पे जो प्रश्न आपको दे रहा है उसके अंदर जो capacitor आपने ले रखा है उस capacitor की धारिता कितनी ले लेते हैं अपन, सी ले लेते हैं, और उसको आवेश कितना दिया गया है, क्यू आवेश दिया गया है। तो क्यू आवेश देने पर आप उसका मुझे फॉर्मूला बताइए, आप बताइए कि उसके अंदर संग्रहित ऊर्जा कितनी होगी। Sir U is equals to formula होता है Q square upon two C. कितना होता है, Q square upon two C. अब सवाल कह रहा है कि यदि उसे दिया जाने वाला आवेश दुगुना कर दिया जाए, दुगुना आवेश जब आप उसे कर देंगे तो यहाँ पे Q की जगह क्या लिखना पड़ेगा आपको, टू क्यू लिखना पड़ेगा। तो you dash कितना हो जाएगा, यू डैश आपके पास हो जाएगा, इसको जब आप टू क्यू लिख करके उसका होल स्क्वायर लिखेंगे तो मुझे क्या आ जाएगा, four Q square upon two C हो जाएगा। बात समझ में आ रही है, four Q square upon two C हो जाएगा। और ये जो Q square upon two C है इसको मैं पहले की ऊर्जा कह सकता हूँ। क्या कह सकता हूँ, पहले की ऊर्जा। तो फाइनली मेरे पास क्या आ जाएगा कि सर यू डैश है वो आपके पास फोर टाइम हो जाएगा पहले की ऊर्जा का। तो यहाँ पे मेरे को थोड़ा सा इस क्वेश्चन में मिसप्रिंट है कि ऊर्जा जो Q है तो यहाँ पे वैल्यू है वो फोर क्यू हो जाएगी, लेकिन यहाँ पे वन वाट आना चाहिए। यहाँ पे वैल्यू कितनी आनी चाहिए, वन वाट आनी चाहिए। यानी कि एक प्रश्न जो आपका कह रहा है इसके अंदर Q आवेश देने पर इसकी जितनी ऊर्जा होगी, जब आप उसे आवेश को दोगुना कर देंगे तो उसकी जो ऊर्जा है वो आपकी चार गुना हो जाएगी। क्लियर है? तो ये प्रश्न आपका कुछ इस तरीके का है। या फिर यहाँ पे आपके पास जो वैल्यू है वो W के फॉर्म में लिखी होनी चाहिए। बट सिंपल आपको इतना याद रखना है कि फॉर्मूला जो यहाँ पे लगेगा वो आपका Q square upon two C का लगेगा। तो जैसे ही आप आवेश को दुगुना करेंगे उसकी जो ऊर्जा संग्रहित है वो आपकी फोर टाइम हो जाएगी, चार गुना हो जाएगी पहले की अपेक्षा। ठीक है भैया, बहुत अच्छे प्रश्न दे रखे हैं यहाँ पर। अगला प्रश्न है कि तीन माइक्रोफैरेड और पाँच माइक्रोफैरेड के दो गोलों को कितने कितने वोल्ट पे तीन सौ और पाँच सौ वोल्ट तक आवेशित करके जोड़ दिया जाता है। दोनों की अलग अलग धारिताएं आपको दे रखी हैं और दोनों के ऊपर विभव की वैल्यू आपको दे रखी है। उभयनिष्ठ विभव बताइए। तो सिंपल उभयनिष्ठ विभव का फॉर्मूला क्या पड़ा, C equals to C one V one plus C two V two upon C one plus C two. तो सिंपल आप इस फॉर्मूले को, इस क्वेश्चन को इस फॉर्मूले के द्वारा सॉल्व करेंगे। तो अभी मैं यहाँ पे इसकी कैलकुलेशन है वो आप लोगों के ऊपर छोड़ता हूँ, ठीक है। अगला प्रश्न, एक सम, आवेशित समांतर प्लेट संधारित्र की प्लेटों के मध्य की जो स्थितिज ऊर्जा है वो आपकी यू नॉट है, ठीक है। और यदि एक एप्सिलॉन आर पराविद्युत वाली पट्टिका अगर इसके बीच में रख दी जाए उस capacitor के बीच में, तो अब उसकी नई स्थितिज ऊर्जा कितनी हो जाएगी, नवीन स्थितिज ऊर्जा कितनी हो जाएगी। चलिए सॉल्व कीजिए, देखें। अभी आपने देखा था एक ऊपर फॉर्मूले में आपने पढ़ा था कि किसी संधारित्र की जो स्थितिज ऊर्जा है वो होती है U is equals to Q square upon two C से, क्लियर है। और जब आप उसमें पराविद्युत पट्टिका रखेंगे तो सर आप मुझे एक बताइए, एक बात ये बताइए कि आपने एक बटा दो सी वी स्क्वायर का फॉर्मूला यूज क्यों नहीं किया, यही फॉर्मूला क्यों यूज़ किया? भैया ऐसा है कि जब आप प्लेटों के बीच में पराविद्युत पदार्थ रखेंगे तो डेफिनेटली उसकी धारिता बदलेगी और उसका विभव है जो विभवांतर है वो भी बदल जाएगा, ठीक है, लेकिन आवेश की वैल्यू है वो नहीं बदलेगी। तो यहाँ पे मैं एक चीज़ कांस्टेंट ले रहा हूँ, इसलिए मैं एक Q square upon two C का फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई करूँगा, ठीक है। तो अब जैसी पराविद्युत पट्टिका आप रखेंगे आपके पास यू एम हो जाएगा। एम का मतलब है माध्यम की स्थिति के अंदर स्थितिज ऊर्जा। तो इसमें क्या बदलेगा, आवेश है वो तो आपका सेम रहेगा, केवल धारिता बदल जाएगी। और आप जानते हैं कि capacitor के अंदर जितने परावैद्युतांक का कोई पट्टिका भरी जाएगी, capacitor की धारिता है वो उतने ही गुना हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं वैल्यू लिखूंगा, मेरे पास टू सेम चल रहा है, सी की जगह क्या लिखूंगा, एप्सिलॉन आर सी लिखूंगा। क्यों? क्योंकि एप्सिलॉन आर उसका परावैद्युतांक है। अब आप मुझे देख के बताइए कि और सारी वैल्यूज तो सेम है, Q square upon two C, इसको तो मैं यू लिख सकता हूँ, तो मेरे पास जो यू एम है वो क्या हो जाएगा, यू अपॉन एप्सिलॉन आर हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर है वो आपको यहाँ पे मिल जाता है, ए ऑप्शन हो जाता है। क्लियर है भैया? बहुत अच्छा प्रश्न है, वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहाँ पे दे रखे हैं। देखिए दिए गए चित्र में 4.5 माइक्रोफैराड संधारित्र है, इसके ऊपर विभवांतर चाहिए आपको। तो सबसे पहले मुझे इस पूरे परिपथ की धारिता निकालनी चाहिए। और इसके अंदर एक चीज़ आप और ध्यान दें कि ये जो विभवांतर जो 12 वोल्ट है वो यहाँ पे ये देखो, ये दोनों समांतर क्रम में, इन दोनों के सिरों पर तो विभवांतर क्या रहेगा, समान रहेगा, लेकिन ये दोनों पोर्शन है वो श्रेणी क्रम में है। तो इसको तो मैं 4.5 लिख लेता हूँ और इन दोनों को सॉल्व कर लेता हूँ। तो सॉल्व करने के लिए क्या हो जाएगा, ये समांतर क्रम में है तो दोनों की वैल्यू क्या हो जाएगी, ऐड हो जाएगी। तो ऐड हो जाएगी तो यहाँ पे capacitor की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 9 माइक्रोफैराड हो जाएगी, और ये कितनी हो जाएगी, 4.5 माइक्रोफैराड हो जाएगी। तो ये बैटरी यहाँ से लगी हुई है, ठीक है, और बैटरी कितने वोल्ट की है, 12 वोल्ट की। तो ये 12 वोल्ट का जो विभवांतर है वो एक तो 4.5 के सिरों पर जाएगा और एक 9 माइक्रोफैराड के capacitor के सिरों के ऊपर जाएगा। तो कहने का मतलब आप इसको एक अनुपात दो के रूप में लिख सकते हो, एक अनुपात दो इनकी धारिताएं हैं।
और ये दोनों किस क्रम में जुड़े हुए हैं भैया, ध्यान देना, ये दोनों किस क्रम में जुड़े हुए हैं, श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। और श्रेणी क्रम के अंदर विभव का जो अनुपात होता है वो धारिता के साथ किस तरीके से रिलेटेड होता है, ये बात आप लोगों ने पढ़ी है। तो पुराने वीडियो को देख करके इस कंसेप्ट को आप पहले क्लियर कीजिए, आफ्टर दैट आप इस टॉपिक पे चर्चा कर सकते हैं, इस सवाल को समझ सकते हैं।
तो आपके पास इस प्रश्न के अंदर आपके पास धारिताओं का अनुपात कितना आया, देखिए धारिताओं का अनुपात कितना आया, ये 4.5 है तो 1 हो गया, और ये आपके पास 9 है तो 2 हो जाएगा। तो एक अनुपात दो है वो आपका धारिताओं का अनुपात है, ठीक है। अब प्रश्न कितने वोल्ट का है, कितने, कितने वोल्ट की बैटरी लगी हुई है, 12 वोल्ट की, तो अनुपातों को योग कर लीजिए यानी 3 हो जाएगा। तो 12 में जब आप 3 का भाग लगाएंगे तो 4 और 8 वोल्ट हो जाएगा। एक किसी एक capacitor के सिरे पर 4 वोल्ट आएगा और किसी दूसरे capacitor के सिरे पर 8 वोल्ट आएगा। आप लोगों ने संधारित्रों के श्रेणी क्रम संयोजन का वीडियो पढ़ा होगा, उसमें एक बात मैंने बहुत क्लियर बताई है कि जो विभवांतर है वो धारिता के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी जिसकी धारिता ज़्यादा है वहाँ पर विभवांतर कम होगा। तो अभी आपने कितना बताया कि सर एक में 4 वोल्ट आएगा, एक में 8 वोल्ट आएगा, लेकिन कौन सा कहाँ आएगा? देखिए जिसकी धारिता ज़्यादा है उसकी गुणा में विभवांतर कम आएगा, और जिसमें विभवांतर कम है वहाँ पे धारिता कितनी हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी। सर ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि श्रेणी क्रम संयोजन में संधारित्र के सिरों पर आवेश का मान समान होता है, और फॉर्मूला क्या होता है, Q is equals to C V का फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पे आवेश सब में समान है, तो C और V में से जब आप एक को दूसरी तरफ लेके जाओगे तो वो उसके बटा में चला जाएगा, तो V is equals to आपके पास Q upon C हो जाएगा, ठीक है भैया। तो यहाँ पे श्रेणी क्रम संयोजन में विभवांतर और धारिता एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं। तो ये प्रश्न आपको बहुत अच्छे तरीके से समझना चाहिए, ठीक। तो ये प्रश्न थे आपके आरबीएसई बोर्ड की बुक के ऑब्जेक्टिव प्रश्न capacitor से जुड़े हुए, तो इनके ऊपर अपन ने डिस्कशन किया है। आई थिंक आप लोगों को ये प्रश्न समझ में आए होंगे, एक बार इनका आप पुनः रिवीजन कीजिए, ठीक है। अगले वीडियो के अंदर अपन पढ़ेंगे इस चैप्टर के जो अति लघुत्तरात्मक प्रश्न हैं। फर्क यही होगा कि वहाँ पर आपके पास ऑप्शंस नहीं होंगे, जबकि उनके आंसर हैं वो वन वर्ड या वन लाइन के अंदर ही होंगे, ठीक है। तो अगले वीडियो के अंदर अपन डिस्कशन करेंगे आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के बारे में, आपके जो अति लघुत्तरात्मक प्रश्न हैं वन लाइन आंसर, जो कि बोर्ड एग्जाम के अंदर बहुत महत्वपूर्ण रूप से पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।